नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। दोस्तों आज हम मखाने के laddu बनाएंगे। जब भी आपका मीठा खाने का मन करे आप इसे बना सकते हैं, आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मैंने इसके लिए इंग्रेडिएंट्स लिए वो मैं आपको बता देती हूँ। इसके लिए मैंने मखाने लिए जिसे FOXNUTS भी बोलते हैं। ये वज़न में लगभग 100 ग्राम है। और ये मैंने देसी घी लिए, ये भी लगभग वज़न में 100 ग्राम है। और ये मैंने देसी खांड लिए जो वज़न में लगभग 150 ग्राम है। आप चाहें तो इसकी जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हैं और फिर आप उस चीनी को पीस लें और फिर यूज़ करें। और 1/4 कप मैंने सूखा नारियल लिए जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। और 1/4 कप मैंने किशमिश लिए और 1/4 कप ही मैंने काजू लिए। काजू मैंने टुकड़े वाला लिए क्योंकि हमने इसमें इनको ग्राइंड करना है। और 1/4 कप मैंने बादाम लिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक कढ़ाई लूँगी। कढ़ाई को मैंने प्री हीट होने के लिए छोड़ दी है। अब मैं इसके अंदर 2 चम्मच के करीब घी ऐड करूँगी। घी को हम मेल्ट होने देंगे और गर्म होने देंगे। घी हमारा गर्म हो चुका है तो अब मैं इसके अंदर ये बादाम और काजू डाल दूंगी। इनको हम रोस्ट कर लेंगे। हमने इनको इतना फ्राई करना है कि ये हल्के गोल्डन कलर के हो जाए। फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखेंगे। बादाम और काजू लाइट गोल्डन कलर के हो गए तो अब हम इनको निकाल लेंगे, इसको साइड में ले जाते हुए, ताकि जो इसके अंदर एक्स्ट्रा घी है वो निकल जाए। हमने इनको बहुत ज़्यादा जो है ब्राउन नहीं करना। अब मैं इसमें किशमिश डाल दूंगी। किशमिश क्योंकि बहुत जल्दी भुन जाती है तो इसे हम बस थोड़े ही सेकंड के लिए हम इसको भुनेंगे। किशमिश हमारी भुन चुकी है और फूल भी गई है। अब मैं इसे निकाल लूंगी। फ्रेंड्स, अब जो बाकी बचा घी है वो भी मैं इसमें डाल दूंगी। और अब मैं इसके अंदर मखाने ऐड कर दूंगी। अब हमने मखानों को जो है फ्राई करना है और तब तक फ्राई करना है जब तक कि हमारे मखाने जो है क्रिस्प नहीं हो जाते। फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखेंगे। लगभग 8 मिनट हो चुके हैं, मखाने हमारे भुन चुके हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, देख सकते हैं। तो अब मैं इसे निकाल लूंगी इस प्लेट में।
अब हम अपने गोलागिरी को भून लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने गोले को ग्रेट करके लिए, आप चाहे तो इसको पतली पतली स्लाइसेस भी करके ले सकते हैं। मैंने इसको ग्रेट करके लिए। इसे भी हम हल्का सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस हल्का ब्राउन करेंगे इसे हम। नारियल भी हमारा भुन चुका है, इसे हमने ड्राई रोस्ट किया, इसके अंदर हमने घी नहीं ऐड किया था। अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसे मैं इस प्लेट में निकाल लूंगी। अब हम सब चीज़ों को ठंडे होने देंगे, उसके बाद हम इनको ग्राइंड करेंगे। सब चीज़ें अच्छे से ठंडी हो गई हैं, तो चलिए हम इनको ग्राइंड कर लेते हैं। किशमिश को मैं चाकू से कट कर लूँगी और मखानों को हम ग्राइंड करेंगे और बादाम और काजू को भी हम ग्राइंड करेंगे। नारियल को हम ग्राइंड नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी मैंने उसको ग्रेट करके लिया है। तो चलिए सबसे पहले हम बादाम और काजू को ग्राइंड कर लेते हैं। बादाम और काजू को मैंने पीस लिए, इसे हमने बिल्कुल दरदरा पीसना है, बिल्कुल इसका फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे। और अगर इसमें थोड़े बहुत चंक्स रह भी जाए तो कोई बात नहीं। अब मैं इसे इस बोल में निकाल लूँगी। मैं आपको दिखाती हूँ मैंने इसे कैसा पीसा है। ये देख सकते हैं, इस तरह से पीसा है, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाया। और अब मैं मखानों को भी पीस लूँगी और मखानों को भी हमने दरदरा ही पीसना है, इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना बिल्कुल भी। इसे मैं दो बैचेस में पीस लूँगी। मखाने भी पीस चुके हैं, इसे भी मैं इस बोल में निकाल लूंगी। मैं आपको दिखाती हूँ मैंने इसको कैसा पीसा है। ये देखिए, इसे हमने इस तरह से पीसना, दरदरा सा बिल्कुल। इसे मैं इसमें निकाल लूंगी बॉल में। और इसी तरह से मैं दूसरे बैच के जो मखाने हमारे बचे हैं उन्हें भी पीस लूंगी। मखानों को मैंने पीस लिए। अब बाकी के सामान को हम इसके अंदर डाल लेंगे। ये नारियल सूखा हुआ और किशमिश को मैंने दो पीसेस में कट कर लिए क्योंकि किशमिश का साइज बड़ा था तो मैंने इसको दो दो पीसेस में कट कर लिए। और ये अब देसी खांड भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी। फ्रेंड्स, देसी खांड या चीनी जो भी आप यूज़ करते हैं उसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
फ्रेंड्स, सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हमने, आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं इसके laddu बनाए बिना, लेकिन क्योंकि हम इनको बाइंड करना चाहते हैं तो इसको बाइंड करने के लिए मैं इसमें दूध ऐड करूंगी। ये मैंने दूध लिया है लगभग हाफ कप, और दूध को पहले मैंने बॉईल कर लिया था, उसके बाद मैंने इसको ठंडा करके लिया है। अब ये नॉर्मल टेम्परेचर पे है। थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें जो है दूध ऐड करेंगे ताकि हम इसके laddu बना सकें। हमने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, बहुत ज़्यादा दूध ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी इसके अंदर घी डाला है। हम दूध उतना ही ऐड करेंगे जितना हमें चाहिए कि हमारे laddu बन सके। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि घी जो है इतना हो जाता है इस मिश्रण के अंदर कि हमारे laddu ऐसे ही बन जाते हैं, लेकिन अगर हम इसके अंदर थोड़ा सा दूध ऐड कर दें तो laddu हमारे अच्छे से बन जाते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ हमारा laddu बन रहा है, ये देख सकते हैं। मैंने इसके अंदर लगभग 2 टेबलस्पून दूध ऐड किए सिर्फ। अब मैं इसके laddu बना लूंगी। आप laddu का साइज कैसा भी रख सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो, छोटा या बड़ा। मैं इसको नींबू के आकार का रखूंगी। देख सकते हैं इस तरह से मैं इसके laddu बना लूंगी। मैं आपको एक और भी बनाकर दिखाती हूँ। इस तरह से मैं सारे laddu बना लूंगी।
फ्रेंड्स, मखाने के laddu बनकर रेडी है सर्व होने के लिए। आप जानते हैं मखाने जो है एक रिच सोर्स है कैल्शियम का, और कैल्शियम हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो ये रेसिपी काफ़ी टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। मैं उम्मीद करती हूँ आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करेंगे। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.